हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Alphabet Coaching Centre में। आज है पाँच फरवरी। पाँच फरवरी से जो भी आपके करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए आगे बढ़ते हैं। आपका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाल ही में किसी भारत रत्न सम्मान देने की घोषणा की गई है, तो लाल कृष्ण आडवाणी को। और यहाँ पर देखिए ये जो भारत रत्न दिया जाता है नागरिकों को दिया जाता है। स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी और जो अंतिम वर्ष जो दिया गया है उन दो हज़ार चौबीस में दिया गया है। कुल उनचास लोगों को प्राप्त हुआ है ये भारत रत्न पुरस्कार और भारत सरकार के द्वारा यह दिया जाता है। यह एक पीपल के पत्ते पर सूर्य की प्लेटिनम छवि होती है के संग देवनागरी लिपि में खुदा हुआ भारत रत्न होता है। बात करें तो सबसे पहले भारत रत्न किसको दिया गया था? डॉक्टर राधा सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया था। मरणोपरांत बात करें तो लाल कृष्ण आडवाणी को और नानाजी देशमुख को, भूपेन हजारिका को और प्रणब मुखर्जी को ये आपको दिया गया था मरणोपरांत। देखिए मोदी सरकार ने किन किन लोगों को भारत रत्न दिया। दो हज़ार पंद्रह में दो लोगों को मिला, अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय जो कि राजनेता थे। दो हज़ार उन्नीस में चार लोगों को मिला, प्रणब मुखर्जी जो कि राजनेता थे, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका ये आपके संगीतकार थे। दो हज़ार चौबीस में कपूर ठाकुर ठाकुर को मिला और दो हज़ार चौबीस में आपको लाल कृष्ण आडवाणी को जी को मिला। ये आपके राजनेता ही थे। उत्तर भारत का पहला डीएनए बैंक किस संस्थान में बनाया जा रहा है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बीएचयू यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में यह बनाया जा रहा है मानव पहला मानव डीएनए बैंक। हाल ही में बनवारी लाल पुरोहित ने राज्यपाल पद से इस्तीफा दे दिया है, वे किस राज्य के राज्यपाल थे? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका हरियाणा। चौथे नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में गणतंत्र दिवस पर सर्वश्रेष्ठ झांकी अवार्ड किस राज्य को दिया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं तो राजधानी होती है इसका लखनऊ और मुख्यमंत्री हैं यहाँ के योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल यहाँ के हैं आपके आनंदीबेन पटेल। लोकसभा और राज्यसभा की बात करें तो अस्सी है लोकसभा की सीट और राज्यसभा की इकतीस। और यहाँ पर उत्तर प्रदेश में सबसे सर्वाधिक सीटें भी हैं, लोकसभा की हो या राज्यसभा की। नेशनल पार्क की बात करें तो नेशनल पार्क जो है आपका नेशनल दुधवा नेशनल पार्क है जो कि मुख्य रूप से प्रसिद्ध है। और लखनऊ में देश का पहला एआई सिटी बनाए बनाया जा रहा है आपका। देश का पहला जल, जल विश्वविद्यालय कहाँ पर है आपका? हमीरपुर में है। देश का पहला गौ अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में बनेगा। और अयोध्या में रामलला की प्रतिमा का अनावरण बाईस जनवरी को हुआ था। और खेलो इंडिया का यूनिवर्सिटी गेम्स दो हज़ार तेईस लखनऊ में आयोजित किया जाएगा, किया जा रहा है, और जो कि पंजाब जो है टॉप पर था।
हाल ही में दुर्लभ गोल्डन टाइगर कहाँ देखा गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा काजीरंगा नेशनल पार्क, यानी पार्क यानी सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एफ वाई फाइनेंस एफ वाई योजना, ठीक है, 2024-25 के अंतरिम बजट के अनुसार वर्ष 2023-24 में राजकोषीय घाटा कितने प्रतिशत रहा? तो 4.5% रहा। 2023-24 बजट की मुख्य बातें क्या है? मोदी सरकार दो हज़ार दो, टू पॉइंट जीरो के अंतरिम पूर्ण बजट में 2023-24 की में पूंजीगत व्यय परिव्यय को 33% बढ़ाकर 10 लाख करोड़ रुपए करने का प्रस्ताव किया गया था, जो जीडीपी का 3.3% होगा। यह 2019-20 के बजट का लगभग 3 गुना था। इसके अलावा सरकार ने पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन पर ध्यान केंद्रित करते हुए कृषि ऋण लक्ष्य को बढ़ाकर 20 लाख रुपए करने का प्रस्ताव दिया था। देश का कृषि क्षेत्र पिछले 6 वर्षों में 4.6% की औसत वार्षिक दर से बढ़ रहा है। पिछले दो केंद्रीय बजटों की तरह ही केंद्रीय बजट 2023-24 भी पेपरलेस रूप से प्रस्तुत किया गया था। केंद्रीय बजट 2023 पेश करते हुए केंद्रीय मंत्री मंत्री निर्मला सीतारमण ने 2023-24 के राज के लिए राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को सकल घरेलू उत्पाद का 5.9% रखा था। वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार का इरादा वित्त वर्ष 2025-26 तक राजकोषीय घाटे को जीडीपी के 4.5% से भी नीचे लाने का है। हाल ही में किस राज्य में उंगलई थेड़ी उंगल ओरियल योजना शुरू की गई है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे तमिलनाडु। हाल ही में तेलंगाना के तेलंगाना हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो आपका प्रदीप कुमार श्रीवास्तव। हाल ही में 2024 पे, पच्चीस, सॉरी, 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए मशाल वाहक के रूप में चुना गया है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा को। हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस वर्ष के नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया गया है? तो 2024 फरवरी 2024 में भारतीय वायुसेना द्वारा वायु शक्ति 2024 अभ्यास का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो आपका जैसलमेर में। आपके लिए क्वेश्चन है, कल के लिए जो क्वेश्चन दिया गया था, हाल ही में यूरोपीय निवेश बैंक के अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो नादिया कैल्विनो। आपके लिए क्वेश्चन क्या है, हाल ही में the heaven and earth grocery store उपन्यास के लेखक कौन थे? इसमें से चार ऑप्शन दिया गया है, चारों में से आपको बताना है कौन सा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।